Hello and welcome to 100% maths. आज हम इस वीडियो में करने जा रहे हैं क्लास प्लस वन के लिए chapter number 1 sets की चैप्टर रिवीजन। तो ऑलरेडी ये चैप्टर मैंने अपने चैनल पे कर रखा है, तो इसके 15 लेक्चर्स अपलोडेड हैं। हर लेक्चर 10 टू 15 मिनट्स का है, जिसमें इसके सारे कॉन्सेप्ट्स प्लस NCERT Solutions आप लोगों को गिवन हैं। और इन वीडियोस के लिंक जानने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स आपको खोलना होगा, वहाँ पर आपको जाकर सारे लिंक्स मिल जाएंगे। प्लस टेलीग्राम पे भी मैं अपलोड कर दूंगी, टेलीग्राम ज्वाइनिंग लिंक पे आपकी स्क्रीन पे शो हो रहा है और आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। फ्री ऑफ कॉस्ट जाकर आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है जी। अब आज की वीडियो में इंपॉर्टेंट ये है कि इस चैप्टर के जितने भी कॉन्सेप्ट्स हैं मैं आपको आज की वीडियो में ही करवा रही हूँ, सिंगल वीडियो में सारे कॉन्सेप्ट्स। तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है ये क्लास प्लस वन के बच्चों के लिए, इस चैप्टर को रिवाइज़ करने के लिए। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं सेट की डेफिनेशन के साथ। सेट होता है a well defined collection of objects. Like for example मैंने आपको कहा कलेक्शन ऑफ वॉवल्स बताइए इन इंग्लिश अल्फ़ाबेट, तो आप क्या आंसर देंगे मुझे? ए ई आई ओ यू, सभी का यही आंसर होगा। ये वॉवल्स होते हैं इंग्लिश अल्फ़ाबेट में। तो ये क्या है, एक वेल डिफाइंड कलेक्शन है। अब मैंने कहा collection of first 5 natural numbers बताइए, तो आप बोलेंगे natural numbers everybody knows 1 से स्टार्ट होते हैं, सो 1 2 3 4 5 नेचुरल नंबर्स हो गए, ये कलेक्शन होगी, तो ये सेट हो गया। ठीक है। अब मैंने बोला collection of good players in India बताइए, तो किसी के लिए, किसी पर्सन के लिए कोई गुड है, किसी पर्सन के लिए कोई गुड है। सो इस तरह के जो वर्ड्स हैं गुड, बैड, डेंजरस, इस तरह के जो वर्ड्स हैं ये वेल डिफाइंड कलेक्शन नहीं बनाते ऑब्जेक्ट्स की। सो इसीलिए इस तरह के सेंटेंसेस जो हैं वो SETS नहीं होते। Collection of dangerous animals in world, ठीक है, तो आपको बहुत सारी एग्जाम्पल्स इस तरह से मिलेंगी, तो वो ये जो क्या है SETS नहीं है। ठीक है। SETS डिनोट करते हैं हम कैपिटल अल्फ़ाबेट से, जैसे ए बी सी एक्सेट्रा, और एलिमेंट्स डिनोट करते हैं हम स्मॉल अल्फ़ाबेट से। ठीक है। अब कोई एलिमेंट किसी पर्टिकुलर सेट को बिलोंग करता है उसको कैसे लिखेंगे? लाइक सेट है, हम लेफ्ट साइड पे हमेशा एलिमेंट का नाम लिखेंगे और राइट साइड पे हमेशा सेट का नाम लिखेंगे। ये याद रखना, ये सेट का नेम हो गया और ये एलिमेंट का नेम हो गया। अभी मैंने बताया एलिमेंट का नेम स्मॉल अल्फ़ाबेट से और सेट का नेम कैपिटल अल्फ़ाबेट से। बीच में ये जो साइन है एप्सिलॉन का साइन है, इसको बोलते हैं, इसका मतलब है बिलोंग्स टू। अगर एक एलिमेंट बिलोंग करता है तो इस तरह का साइन आएगा, नॉट बिलोंग का साइन होता है इस तरह का। ठीक है, मतलब इसका मतलब पढ़ने का मतलब क्या है कि ये एलिमेंट इस सेट को बिलोंग नहीं करता है और ये एलिमेंट इस सेट को बिलोंग करता है, इस तरह से। ठीक है, वो आपको एग्जाम्पल्स में पता लग जाएगा।
Then we reserve some of the letters like capital N. Capital N का मतलब होता है set of all the natural numbers, इस तरह से। तो कुछ लेटर्स जो हैं वो रिजर्व्ड हैं ऑलरेडी। तो Z, Z क्या हो गया, integers, Z positive set of positive integers, Q हो गए rational numbers, set of rational numbers, ये हो गया Q positive मतलब set of positive rational numbers, R set of real numbers, set of positive real numbers, set of complex numbers, ठीक है, C, ठीक है। तो इस तरह से कुछ लेटर्स हम ऑलरेडी रिजर्व करके रखते हैं। Next topic is two ways to represent the sets. The first one is roster form और टेबुलर फॉर्म और the second one is set builder form. अब रोस्टर फॉर्म और टेबुलर फॉर्म कैसे होती है, इसमें एलिमेंट्स लिस्टेड होते हैं, तीन पॉइंट्स में लिखा है, इसको इजी होता है इसे याद करना। एलिमेंट्स लिस्टेड होते हैं, separated by commas, enclosed in braces. अभी अभी मैंने आपको एक थोड़ी देर पहले एग्जाम्पल करवाई थी, collection of vowels in English alphabet. तो इसको कैसे लिखा था मैंने, ये देखो ए ई आई ओ यू, देखो ये सारे एलिमेंट्स हैं सेट के, ठीक है। एलिमेंट्स आर लिस्टेड, लिस्टेड हैं ये, सेपरेटेड बाय कॉमास, कॉमा से सेपरेट किए गए, एनक्लोज्ड इन कर्ली ब्रेसेस, तो कर्ली ब्रेसेस में मैंने इसको एनक्लोज करके लिखा था, तो ये एक बन गया था set. This is called as roster form और टेबुलर फॉर्म, ठीक है। अब मैंने बोला आप लिखकर बताइए set of even natural numbers, ठीक है। Even natural numbers start from two, so two four six and so on. ये डॉट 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 का मतलब होता है so on. So this is roster form और टेबुलर फॉर्म जिसमें एलिमेंट्स लिस्टेड हों, separated by commas and enclosed in braces, right. अब सेट बिल्डर फॉर्म, इसमें जितने भी एलिमेंट्स होंगे they possess a single property. Like for example इसमें हम ये वाला जो कॉलन वर्ड, कॉलन यूज़ करते हैं या इस तरह से साइन यूज़ करते हैं, इसका मतलब होता है सच दैट, ठीक है। अब मैंने इसी uh, को हमने लिखना है रो सेट बिल्डर फॉर्म में, ए ई आई ओ यू, क्या मतलब है इसका, collection of vowels in English alphabet. ये रोस्टर फॉर्म है। अब इसको टेबुलर फॉर्म में कैसे लिखेंगे, देखो ध्यान से। इस सेट का नाम दिया मैंने वी, वी है सेट का नेम, कैपिटल से हमने डिनोट किया, so this is set name is equal to curly braces start किए, एक्स, एक्स एक एलिमेंट है, एक्स क्या है, वॉवल ऑफ इंग्लिश अल्फ़ाबेट, ठीक है। इसका मतलब क्या है, एक्स जो है such that X is a vowel of English alphabet, तो ये इसकी क्या बन गई है, सेट बिल्डर फॉर्म बन गई है। ये इसकी क्या लिखी मैंने, प्रॉपर्टी लिखी, ठीक है। अगर अब मैंने टू फोर सिक्स को लिखना है, ये क्या थे, set of even natural number, इसको अगर मुझे सेट बिल्डर फॉर्म में लिखना है तो कैसे लिखूंगी, एल ई ले लिया इसका सेट का नेम, ठीक है। आप अपनी मर्जी से जो मर्जी लिख सकते हो, बट रेफरेंस के साथ लोगे तो ईजी होगा लर्न करना भी। Is equal to X such that X is a natural number, X is equal to क्या कर रहे हैं हम, टू एन, एन क्या है, N belongs to natural number. अब टू की एन की वैल्यू जब आप वन डालोगे तो आंसर क्या आएगा, टू। टू की वैल्यू टू, एन की वैल्यू टू डालोगे तो फोर आएगा, एन की वैल्यू थ्री डालोगे तो सिक्स आएगा, एंड सो ऑन, ठीक है। तो n belongs to natural number. अगर इतना बड़ा नहीं लिखना है तो इस तरह से भी लिख सकते हो, x belongs to natural number, x is equals to two n, n belongs to natural number, ठीक है। तो ये होती है roster form and this is corresponding set builder form. So next most important topic है टाइप्स ऑफ SETS. तो चार तरह के यहाँ पर SETS बताऊंगी आपको। सबसे पहला एम्प्टी सेट, उसको नल सेट भी बोलते हैं, उसको वॉइड सेट भी बोलते हैं। नाम से क्लियर है, एम्प्टी मतलब उसमें कोई भी एलिमेंट नहीं है, खाली है वो। फॉर एग्जाम्पल मैंने एक सेट लिया है x belongs to natural number और x जो है वो थ्री और फोर के बीच में लाई करता है। तो ऐसा कोई नेचुरल नंबर है जो थ्री और फोर के बीच में लाई करता है? नहीं है। तो इसीलिए इसका जो कोई भी एलिमेंट नहीं होगा। इस तरह से आप करली ब्रेसेस खाली छोड़ सकते हैं या आप लिख सकते हैं फाइव, ठीक है। So this is called as empty set, null set और void set. Clear. Number two is singleton set. नाम से पता चल रहा है जिसमें सिंगल एलिमेंट हो। For example x x belongs to natural number और ये किस तरह की फॉर्म लिखी हुई है मैंने, ये सेट बिल्डर फॉर्म लिखी हुई है, है ना। मैंने x belongs to natural number and x square is equal to nine. तो ऐसा एक ही नेचुरल नंबर है जिसका स्क्वायर करने पे हमें क्या मिलेगा, नाइन। तो इसके सेट में आंसर आएगा थ्री। तो it contains a single element, तो this is called as singleton set. Clear. Finite and infinite. Finite मतलब काउंटेबल, अगर उसके एलिमेंट्स को हम काउंट या लिस्ट कर सकते हैं तो उसके मतलब है फाइनाइट सेट है। इनफाइनाइट मतलब elements can not be listed, count नहीं कर सकते हम उनको। फॉर एग्जाम्पल मैंने बोला set of vowels in English alphabet A E I O U, हमें पता है पांच ही हैं ये, तो ये फाइनाइट सेट है। First five natural numbers, first five prime natural number, these are all the uh, examples of finite set. Days of the week, months of the year, तो इस तरह के जो SETS हैं these are finite sets. Set of all the natural numbers, set of all the real numbers, ठीक है। तो ऐसे SETS जो हैं जिनको हम काउंट नहीं कर सकते, these are called as infinite set. Number four is equal sets. If every element of A is also an element of B, अगर हर एलिमेंट A का B में भी है, फॉर एग्जाम्पल जैसे लिखा मैंने A सेट में वन टू थ्री फोर है, B में थ्री वन फोर टू है, ऑर्डरिंग मैटर नहीं करती एलिमेंट्स की, ये मैंने पहले भी आपको बताया था। सो वन टू थ्री फोर है तो यहाँ पर थ्री वन फोर टू है, सारे एलिमेंट्स हैं A के B में भी, तो A is equal to B, तो ये दोनों इक्वल SETS हैं। यहाँ पर A जो है वन टू थ्री है, B A B C है, नंबर ऑफ एलिमेंट्स यहाँ पर दोनों में सेम है, बट एलिमेंट सेम नहीं है, सो इसीलिए ए जो है वो इक्वल नहीं है यहाँ पर बी के। मैं नंबर ऑफ एलिमेंट्स की बात नहीं कर रही थी, मैं बात कर रही हूँ एलिमेंट्स की। तो जहाँ पर एलिमेंट सेम है वो इक्वल SETS होते हैं, जहाँ पर एलिमेंट सेम नहीं है वो इक्वल SETS नहीं होते हैं। So next most important topic है दैट इज सबसेट्स। तो सबसेट समझने के लिए पहले समझते हैं इसकी definition. Let A and B be the two sets. अगर every element of A is an element of B then A is called as a subset of B. Definition को समझने के लिए एग्जाम्पल समझनी ज़रूरी है। लेट मान लेते हैं ए में दो एलिमेंट्स है वन कॉमा टू, बी में तीन एलिमेंट्स है वन टू थ्री। अब देखो वन टू अब इसमें भी प्रेजेंट है, मतलब हर एलिमेंट ए का बी में प्रेजेंट है, तो ए क्या है, सबसेट है बी का। ठीक है, क्या मतलब है, ए है सबसेट है बी का। अब ए सबसेट है बी का और बी क्या हो गया, सुपर सेट ऑफ ए, है ना। बी बड़ा हो गया तो बी हो गया सुपर सेट और ए हो गया इसका सबसेट। इतनी बात क्लियर हो गई। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ए और बी सेट में एक एलिमेंट का डिफरेंस है। क्या एलिमेंट है वो, थ्री है। मतलब यहाँ पर ये ए और बी जो है वो बराबर के सेट नहीं है, इसीलिए जो ए है वो बी का प्रॉपर सबसेट है। नाम क्या दिया, प्रॉपर सबसेट तब होगा जब ए जो है ए के सभी एलिमेंट्स बी में प्रेजेंट हो बट ए बी के बराबर ना हो, तो प्रॉपर सबसेट होता है। ठीक है, तो ए है यहाँ पर प्रॉपर सबसेट ऑफ बी। ठीक है, प्रॉपर सबसेट का मतलब होता है contain some but not all the elements of the second set. ठीक है, इसको समझने के लिए एक और एग्जाम्पल लेते हैं, फिर आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। लेट ई हमारे पास कोई सेट है, उसमें फोर सिक्स फाइव एलिमेंट है और एफ सेट है फोर फाइव सिक्स। ऑर्डरिंग मैटर नहीं करती एलिमेंट्स की, मैं पहले भी बता चुकी हूँ। यहाँ पर देखो ई जो है सभी एलिमेंट्स ई के एफ में प्रेजेंट हैं, तो ई यहाँ पर सबसेट है यहाँ पर एफ का, बट यहाँ पर देखो ई और एफ दोनों बराबर के सेट है, यहाँ पर ई जो है वो एफ के इक्वल है, तो ये इसका प्रॉपर सबसेट नहीं है, ये इसका इम्प्रॉपर सबसेट है। ठीक है, तो हम लिखेंगे कैसे इसको, this is the sign of subset. अगर हम नीचे इस तरह से लगा दें तो इसका मतलब होता है this is an improper subset, मतलब ई जो सेट है वो एफ के इक्वल भी है, तो ये इक्वल टू का साइन है। ठीक है, यहाँ पर देखो इक्वल टू का साइन नहीं डाला था ना, क्योंकि नहीं डाल सकते थे क्योंकि ए और बी बराबर नहीं है, तो this is proper subset and this is improper subset. Clear. Next most important points, ठीक है, every set is a subset of itself and जो फाई होती है वो सभी का सबसेट होता है एवरी सेट का। इन दोनों को एक्सप्लेन करने के लिए मैंने एक वीडियो बनाया था, दैट इज़ लेक्चर नंबर फाइव। उसमें बहुत अच्छा एक एग्जाम्पल दिया हुआ है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा आप लोगों को, वो वीडियो जाकर ज़रूर देखिएगा। ये दोनों पॉइंट्स वहाँ पर बहुत अच्छे से मैंने क्लियर करवाए हुए हैं, ये ऐसा क्यों होता है। ठीक है, Every set is a subset of itself and phi is a subset of every set. ठीक है, अब हमने कुछ लेटर्स रिजर्व करे थे, मैंने पहले बताया था कि SETS में हम कुछ लेटर्स रिजर्व कर लेते हैं, जैसे एन, जेड, क्यू, आर। अब सबसेट्स की फॉर्म में उसको कैसे लिखेंगे? देखो एन जो है वो नेचुरल नंबर है, जेड क्या है इंटीजर्स है, क्यू रैशनल नंबर्स है और आर रियल नंबर्स हैं। अब देखो एन जो है this is a subset of integers, integers जो हैं सबसेट ऑफ रैशनल नंबर्स हैं, रैशनल नंबर्स जो हैं वो रियल नंबर्स के सबसेट हैं। ठीक है, तो इस तरह से ये सबसेट की यूजेज है ये। क्लियर। नेक्स्ट आ गया intervals as subsets of R. Intervals, अब दो, अगर इस तरह की ब्रैकेट्स हों तो ये होती हैं क्लोज्ड इंटरवल्स, अगर ये इस तरह की ब्रैकेट्स हों तो ये होती हैं ओपन इंटरवल्स। ठीक है, इसका मतलब क्या है, अगर हम इसे नंबर लाइन पे शो करें ए बी, अब ए बी का मतलब है ये इंक्लूडेड है बिकॉज दीज आर क्लोज्ड, और ये इक्वल टू का साइन शो करता है कि ए और बी भी इंक्लूडेड हैं, और इसमें जो ए और बी इंक्लूडेड नहीं है क्योंकि ये ओपन इंटरवल्स में था। आपको नंबर्स की फॉर्म में करवाती हूँ। जैसे मैंने बोला अगर मेरे पास है माइनस वन टू वन, ठीक है, इस तरह से है, तो माइनस वन आप यहाँ रखेंगे, वन आप यहाँ रखेंगे, इसका मतलब है माइनस वन भी इंक्लूडेड है और वन भी इंक्लूडेड है। ठीक है, अगर मुझे यहाँ पर शो करना हुआ ओपन में तो ये मैं ओपन में इस तरह से रखूँगी, ये खुले हुए सर्कल्स, माइनस वन यहाँ पर और वन यहाँ पर, यहाँ पर मतलब है कि माइनस वन और वन इंक्लूडेड नहीं है। ठीक है, इसके बीच वाले नंबर्स इंक्लूडेड हैं। क्लियर। अब आ जाती हैं और दो तरह की, semi open and semi closed. Semi open और सेमी क्लोज्ड का मतलब है अगर ये लेफ्ट से इस तरह से ओपन है तो ये सेमी ओपन है, अगर ये लेफ्ट से इस तरह से क्लोज्ड है तो ये सेमी क्लोज्ड है। ठीक है, दूसरी तरफ से उल्टा होगा। अब यहाँ पर ये जो इसका मतलब है इसमें ए इंक्लूडेड नहीं है, बी इंक्लूडेड है, क्योंकि बी पे क्या है, क्लोज्ड है। अब यहाँ पर सेमी क्लोज्ड का मतलब है यहाँ पर, यहाँ पर ए इंक्लूडेड है और बी जो है वो इंक्लूडेड नहीं है। ये सर्कल से पता कर लगेगा, अगर आपका फिल्ड सर्कल है तो वो चीज़ इंक्लूडेड है, अगर आपका खाली सर्कल है तो वो चीज़ इंक्लूडेड नहीं है। Clear. Next is universal sets, a set that contain all the sets. अब यहाँ पर ए बी सी तीन SETS लिए, ठीक है, जैसे 1 2 1 3 4 5 6, और यूनिवर्सल सेट लिया 1 2 3 4 5 6। अब देखो यहाँ पर इस सेट में सभी SETS आ रहे हैं, तो यूनिवर्सल सेट के अंदर क्या होते हैं, सभी SETS इंक्लूडेड होते हैं। तो next topic is Venn diagrams और वेन यूलर डायग्राम्स। तो यहाँ पर हम यूनिवर्सल सेट को रेक्टेंगल से रिप्रेजेंट करेंगे और सबसेट्स को यूजुअली सर्कल से। ठीक है, तो अब यहाँ पर अगर मैं शो करना हो A is a subset of B, तो मैंने एक रेक्टेंगल बनाया which shows a universal set. अब यहाँ पर A is a subset of B, तो बी बड़ा हुआ तो बी के लिए सर्कल बड़ा यूज़ किया और उसके अंदर ए का सर्कल छोटा। So this represent A is a subset of B. Second one is A is not equal to B but they have some elements common. So this represent uh, The A is not equal to B but they have some elements common, तो यहाँ पर हम दो इंटरसेक्टिंग सर्कल्स को यूज़ करेंगे, ठीक है। और ये रिप्रेजेंट करता है कुछ common elements between the sets A and B. Clear. अब two disjoint sets, disjoint sets मतलब कुछ भी, कुछ भी कॉमन नहीं हो उनमें, तो मतलब इस तरह से दो अलग अलग सर्कल्स यहाँ पर शो कर लेंगे तो ये हो जाएगा टू डिसजॉइंट SETS. क्लियर। अब कुछ ऑपरेशंस होते हैं SETS के ऊपर जो हम अप्लाई कर सकते हैं। The first one is union of sets. तो union of SETS का मतलब है ए और बी के बीच में यूनियन का साइन इस तरह से हो गया। इसका मतलब है या तो एक्स ए पे को बिलोंग करे या एक्स बी को बिलोंग करे, मतलब हमने यूनियन में क्या लेना है, ए के एलिमेंट्स भी लेने हैं, बी के एलिमेंट्स भी लेने हैं। एग्जाम्पल से समझते हैं। लेट ए में वन टू थ्री एलिमेंट है, बी में वन थ्री फाइव सेवन एलिमेंट है, तो ए यूनियन बी करो तो one three two three five seven, तो मतलब हमने ए के एलिमेंट भी ले लिए और बी के एलिमेंट्स भी ले लिए। This is the union of sets. इसका मतलब होता है ए के एलिमेंट्स भी लेने हैं, बी के एलिमेंट्स भी लेने हैं और कॉमन एलिमेंट्स को एक बार लिखना है, ठीक है ना, क्योंकि ये चीज़ जो है वो कॉमन को रिप्रेजेंट करती है। इसमें भी हम इंटरसेक्टिंग सर्कल्स का यूज़ करेंगे। ये हमारा हो गया यूनिवर्सल सेट, ये ए बी SETS हो गए और ये कॉमन एलिमेंट्स हमने एक बार लिख लिए और ए के एलिमेंट्स भी लेने हैं और बी के एलिमेंट्स भी लेने हैं, इसलिए सारा पोर्शन जो है वो शेडेड है, ठीक है। अब ये दो मोस्ट इंपॉर्टेंट बातें बताने जा रही हूँ। अगर ए जो है वो सबसेट है बी का, ठीक है, तो ए यूनियन बी करोगे तो बी आएगा, एग्जाम्पल लेके देखना, और बी अगर सबसेट है ए का तो ए यूनियन बी करोगे तो ए आएगा, ठीक है जी। अब यहाँ पर intersection of SETS, इंटरसेक्शन उल्टा यू, ठीक है, इस तरह से इसका ये सिंबल होता है। इसका मतलब होता है सिर्फ कॉमन एलिमेंट्स लेने हैं जो ए और बी दोनों को बिलोंग करते हैं। एग्जाम्पल one two three four five, one three nine ten. अब दोनों में कॉमन एलिमेंट्स कौन कौन से हैं, one and three. So this is A intersection B. तो common elements A intersection B में और बोथ सेट के एलिमेंट्स union of SETS में। तो यहाँ पर अगर ए सबसेट है बी का तो इंटरसेक्शन करोगे तो ए आएगा, मतलब छोटा वाला सेट आएगा, और अगर बी सबसेट है ए का तो ए इंटरसेक्शन बी करोगे तो आंसर क्या आएगा, बी आएगा। ये आपकी कुछ प्रॉब्लम्स में काम आता है। अगर आप यहाँ पर ये पार्ट स्किप भी करना चाहते हैं तो अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ये वैसे आपके जो क्वेश्चंस होते हैं उसमें ये चीज़ काम आती है। नेक्स्ट है हमारा डिसजॉइंट SETS. तो जहाँ पर ए इंटरसेक्शन बी जो है वो फाइव हो जाता है, मतलब दोनों SETS के बीच में कुछ भी कॉमन नहीं होता, उन SETS को हम बोलते हैं disjoint sets. Like for example A में है one two three four five six element, B में है seven eight nine ten eleven, तो कोई भी एलिमेंट कॉमन नहीं है, तो इंटरसेक्शन जब हमने निकाला तो आंसर क्या आएगा, फाइव, ठीक है। या फिर हम करली ब्रेसेस इस तरह से खाली छोड़ देंगे। तो इसका मतलब हो गया जब ए इंटरसेक्शन बी फाइव होता है तो particular sets are called as disjoint sets. Represent कैसे करते हैं, थोड़ी देर पहले भी बताया था, दो अलग अलग सर्कल्स ड्रॉ कर दो, कुछ भी इनमें कॉमन नहीं है। These are called as disjoint sets. Clear.
अब यहाँ पर लास्ट है difference of sets, A minus B लिखा है। माइनस बी का मतलब हो गया कि वही एलिमेंट्स आपने ए माइनस बी में लेने हैं जो सिर्फ बिलोंग करते ए को and does not belong to B, और उनके कॉमन एलिमेंट्स भी आप लोगों ने नहीं लेने हैं, ठीक है। और बी माइनस ए का मतलब हो गया सिर्फ जो बी को बिलोंग करते हैं, ए को भी बिलोंग नहीं करते, और बी और ए के कॉमन एलिमेंट्स भी आप लोगों को नहीं लेने हैं, बी माइनस ए। तो मतलब जो सेट का नाम पहले लिखा होगा वो सेट के एलिमेंट्स आप लोगों ने लेने हैं। अगर ए माइनस बी लिखा है तो ए के एलिमेंट ले लेने हैं, और बी माइनस ए लिखा है तो बी के एलिमेंट्स ले लेने हैं, और कॉमन एलिमेंट्स भी नहीं लेने हैं। ये चीज़ आपको याद रखनी है। एग्जाम्पल से समझते हैं। ए में है 2 3 4 5 6 7, बी में है 3 5 7 9 11 13। ए माइनस बी और बी माइनस ए कैलकुलेट करना है। देखो ए और बी के पहले कॉमन एलिमेंट्स लिख दो यहाँ पर। ए और बी के कॉमन एलिमेंट 3 है, 5 है और 7 है, तीन ही एलिमेंट्स कॉमन है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं तीन एलिमेंट्स जो कॉमन है वो यहाँ पर बीच में लिख रही हूँ, 3 5 एंड 7। इसके अलावा ए के कौन कौन से एलिमेंट हैं, 2 4 6, तो ये मैंने लिख दिया है 2 4 6 यहाँ पर। और बी के कौन से हैं, 9 11 एंड 13। इसके आपका आंसर बहुत जल्दी आ जाता है, ये डायग्राम बना लिया करो। Okay, so we have to do A minus B. तो हमें ए के एलिमेंट, ए माइनस बी का मतलब सिर्फ ए के एलिमेंट लेने हैं, 2 4 6, तो 2 4 6 is the answer. B minus A मतलब सिर्फ बी के एलिमेंट लेने हैं, 9 11 एंड 13, ठीक है। तो कॉमन तो हमने पहले ही सेपरेट कर दिए थे, और ए माइनस बी बोलेंगे तो ए के ले लेंगे, बी माइनस ए बोलेंगे तो बी के ले लेंगे। तो ये हो गया आपका आंसर, ठीक है। नेक्स्ट आ गया आपका laws of algebra of sets. तो फर्स्ट इज आइडेम्पोटेंट लॉ। इसका मतलब होता है ए का यूनियन ए के साथ ही, अगर ए का यूनियन ए के साथ करेंगे तब भी ए आएगा, अगर इंटरसेक्शन करेंगे तब भी क्या आएगा, वही सेट आएगा, ठीक है। तो मतलब इटसेल्फ के साथ जब हम करते हैं तो वही सेट आंसर होता है। This is called as idempotent law. Identity law, अगर हम यूनियन करते हैं फाइव के साथ, यूनियन ऑफ फाइव, फाइव क्या है, एम्प्टी सेट, तो ए ही रहेगा। अगर हम फाइव के साथ इंटरसेक्शन कर देते हैं, इंटरसेक्शन का मतलब है दोनों के कॉमन एलिमेंट्स लेने होते हैं, तो ए में तो सारे एलिमेंट्स हैं और फाइव में कुछ भी नहीं है, तो आंसर क्या आएगा, फाइव आएगा। और अगर हम ए का इंटरसेक्शन यूनिवर्सल सेट के साथ करते हैं तो आंसर क्या आएगा, ए आएगा। आप ए में कुछ ले लो एलिमेंट्स, यूनिवर्सल सेट ले लो, उसका इंटरसेक्शन करके देखो ए सेट ही बनेगा हमेशा, ठीक है। तो this is called as identity law. Next is commutative और एसोसिएटिव और डिस्ट्रीब्यूटिव। ये ऑलरेडी हमने छोटी क्लासेस में पढ़ रखा है। कॉम्यूटेटिव मतलब A union B, B union A के equal, A intersection B, B intersection A के इक्वल। देन एसोसिएटिव में A union B union C, फिर ब्रैकेट्स बदल जाती हैं, A union B union C हो गया। यहाँ पर सेम इंटरसेक्शन में भी same, A intersection B intersection C, फिर ए इंटरसेक्शन बी की ब्रैकेट, फिर इंटरसेक्शन सी। नेक्स्ट आ गया डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ, जो सबसे ज़्यादा यूज़ होता है, सबसे इंपॉर्टेंट लॉ है।
अब यहाँ पर ए का यूनियन कर रहे हैं बी इंटरसेक्शन सी से। अब इसको याद कैसे रखना है, जो आपका ये वाला साइन है वो ब्रैकेट्स के अंदर जाएगा, मतलब ए इंटरसेक्शन बी, ठीक है, सॉरी ए यूनियन बी, ठीक है, फिर इंटरसेक्शन, फिर ए इंटरसेक्शन सी, इस तरह से, ठीक है। मैं दोबारा से बता देती हूँ इसको कैसे हमने याद रखना है। This is A union B intersection C. अब ए यूनियन बी सबसे पहले, फिर ये वाला साइन इंटरसेक्शन, फिर A and union C. Similarly यहाँ पर अगर हम ए का इंटरसेक्शन कर रहे हैं बी यूनियन सी के साथ, तो सबसे पहले क्या आएगा, ए इंटरसेक्शन बी, फिर ये वाला देखो साइन, फिर ए इंटरसेक्शन सी, ठीक है। तो ये इसको याद करने का सबसे बेस्ट तरीका है। तो हमारा लास्ट टॉपिक है इस चैप्टर का, that is complement of a set. तो कॉम्प्लीमेंट ऑफ अ सेट क्या होता है, जैसे सेट ए है तो कॉम्प्लीमेंट ऑफ ए सेट का मतलब है, इस तरह से इसको रिप्रेजेंट करते हैं ए कॉम्प्लीमेंट या A C with respect to, हमेशा ये यूनिवर्सल सेट होगा। हमेशा जब भी हम किसी सेट का कॉम्प्लीमेंट कैलकुलेट करते हैं तो वो with respect to universal set होगा। अब जैसे यूनिवर्सल सेट दिया है सेट ऑफ नेचुरल नंबर, जैसे one two three four and so on. मेरे पास एक सेट है that represent set of even natural number. तो मैंने बोला आपको कॉम्प्लीमेंट ऑफ अ सेट निकालिए, तो आपको पता है सेट क्या है नेचुरल नंबर का, बीच में से ए सेट क्या है आपका टू फोर सिक्स एट, आपके set of even natural number है। तो कॉम्प्लीमेंट क्या होगा इसका, set of odd natural numbers, यानी कि वन थ्री फाइव एंड सेवन। तो हमेशा जब भी आपको कॉम्प्लीमेंट कैलकुलेट करना है that should be with respect to the universal set. Clear. अब कुछ प्रॉपर्टीज़ हैं कॉम्प्लीमेंट सेट की। The first one is complement law. अगर हम ए का यूनियन जो है ए कॉम्प्लीमेंट के साथ करते हैं, अब देखो ए और ए इन दोनों का अगर यूनियन कर दूं मैं, ठीक है, तो क्या बन जाएगा फिर से यूनिवर्सल सेट। हमेशा एक सेट का उसके कॉम्प्लीमेंट के साथ अगर यूनियन करते हैं तो वो हमेशा आंसर क्या आता है, यूनिवर्सल सेट आता है। The second one is De Morgan's law, सबसे ज़्यादा यूज़ होता है ये। इसका मतलब है अगर हम ए यूनियन बी है उसका अगर कॉम्प्लीमेंट करें तो वो क्या होता है, that is A complement intersection B complement. क्या होता है, अलग अलग कॉम्प्लीमेंट हो जाते हैं और बीच में जो साइन इधर होता है उसके ऑपोजिट साइन इधर आ जाता है। अगर ये यूनियन है तो ये इंटरसेक्शन बन जाएगा, अगर ये इंटरसेक्शन है तो ये यूनियन बन जाएगा। This is De Morgan's law. A union B का complement, A complement intersection B complement, A intersection B का whole complement, A complement union B complement. याद क्या रखना है सिर्फ, आंसर क्या होता है हमेशा कि कॉम्प्लीमेंट अलग अलग हो जाते हैं और जो साइन इधर होता है उसके ऑपोजिट साइन दूसरी साइड हो जाता है, ठीक है। ये डी मॉर्गन्स लॉ है। Next is law of double complementation. अगर एक ए का कॉम्प्लीमेंट निकाल के फिर से उसका कॉम्प्लीमेंट कर दो तो वही वापस सेट मिल जाता है, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर हमने ए कॉम्प्लीमेंट निकाला था, अगर मैं फिर से इसका कॉम्प्लीमेंट कर दूँ तो ये फिर से सेट ए बन जाएगा, ठीक है।
Next is law of empty set and universal set. अगर मैं एम्प्टी सेट क्या होता है, फाई, फाई का अगर कॉम्प्लीमेंट करूं, कॉम्प्लीमेंट कि, किसके विद रिस्पेक्ट टू करते हैं, यूनिवर्सल सेट के। तो अगर फाई का कॉम्प्लीमेंट करूंगी तो यूनिवर्सल सेट आ जाएगा, यूनिवर्सल सेट का कॉम्प्लीमेंट करूंगी तो आंसर क्या आएगा, फाई आएगा, ठीक है। And the last one is practical problems on union and intersection of sets. Last exercise आपकी, उसमें ये दो फॉर्मूलाज आपके यूज होते हैं। So this is n of, n is number of elements in A union B, N A plus N B minus N A intersection B, ठीक है। N अगर तीन हो A union B union C तो कैसे करना है, A plus B plus C, और इंटरसेक्शंस हमेशा माइनस करनी होती है, ये चीज़ हमेशा याद रखना। A intersection B, B intersection C, A intersection C, और जो तीनों की इंटरसेक्शन है वो हमने प्लस करनी है। So plus N of A intersection B intersection C. आपको इन फॉर्मूला की डेरिवेशंस करने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल ये फॉर्मूलाज लर्न कर लीजिए और आप अपने क्वेश्चंस में अप्लाई कर सकते हैं। सो आई होप आज की वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रही होगी। नेक्स्ट वीडियो मिलूंगी नेक्स्ट चैप्टर की रिविजन के साथ। तब तक आप इसको प्रैक्टिस करिए, रिवाइज करिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। Have a nice day to all of you.